मैं हूं संजय गुप्ता। आप लोग देख रहे हैं chemistry class tenth carbon and its compound का पार्ट थर्टीन का part thirteen functional group. Functional group हम लोग आज पढ़ते हैं और naming of hydrocarbon, naming of haloalkanes. तो functional group क्या है? An atom or a group of atom which makes a carbon compound reactive and decides its property is called functional group. वैसे जो कार्बन कंपाउंड होते हैं जो अनरिएक्टिव होते हैं, अगर उस कार्बन कंपाउंड में एटम या ग्रुप ऑफ एटम जुड़ जाता है तो वह रिएक्टिव बन जाता है। तो ऐसे ग्रुप ऑफ एटम को functional group कहते हैं। ठीक है, तो functional group क्या है? एक एटम है या ग्रुप ऑफ एटम है जो कार्बन कंपाउंड में जुड़कर उसे रिएक्टिव बना देता है। इसमें देखिए हेलो ग्रुप एग्जाम्पल के रूप में अगर हम देखें तो हेलो ग्रुप एक functional group है। इसको रिप्रेजेंट करते हैं यक्स से। X can be chlorine, bromine या आयोडीन। यक्स के स्थान पर क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है या आयोडीन भी हो सकता है। तो कई functional group है, हेलो ग्रुप के अलावा कई functional group है। जैसे देखिए आगे है यहाँ पर एल्कोहल ग्रुप। आगे हम लोग इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, थोड़ा सा जान लेते हैं इसके बारे में। एल्कोहल ग्रुप है। अब इसमें OH, जिसे हम हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी कहते हैं, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, OH को हाइड्रोक्सिल ग्रुप बोलते हैं। जिस कार्बन कंपाउंड में, जिस कार्बन कंपाउंड में एल्कोहल होता है उस कार्बन कंपाउंड को हम एल्कोहल बोलते हैं। जिस कार्बन कंपाउंड में एल्कोहल ग्रुप होता है उसको हम एल्कोहल बोलते हैं। कभी-कभी इसको हम एल्कोहलिक ग्रुप भी बोलते हैं। एल्कोहल ग्रुप को एल्कोहलिक ग्रुप, यानी जिसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप होगा, जिसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप होगा वह एल्कोहल ग्रुप कहा जाएगा और ऐसे कार्बन कंपाउंड को एल्कोहल कहते हैं। अगला functional group है एल्डिहाइड ग्रुप। एल्डिहाइड ग्रुप जो होता है इसको सी एच ओ से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी इसमें एक कार्बन, एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन होता है। यानी एक कार्बन हाइड्रोजन से सिंगल बॉन्ड से अटैच होता है और ऑक्सीजन कार्बन से डबल बॉन्ड से अटैच होता है। या इसे हम ऐसे भी इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी इसमें सी एच हो, एल्डिहाइड में सी एच ओ ग्रुप होना चाहिए, एक हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन।
एक जो है इसमें होना चाहिए। तो ये एल्डिहाइडिक ग्रुप भी कहते हैं, एल्डिहाइड ग्रुप को एल्डिहाइडिक ग्रुप भी कहते हैं। जब किसी कार्बन कंपाउंड में सी एच ओ ग्रुप यानी एल्डिहाइड ग्रुप अटैच होता है तो उस कार्बन कंपाउंड को हम एल्डिहाइड बोलते हैं। इसके बाद functional group है अगला कीटोन। कीटोन मतलब सी ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें ऑक्सीजन और कार्बन के बीच एक डबल बॉन्ड होता है और इसमें दो एल्काइल ग्रुप जो है फ्री होते हैं, दो एल्काइल ग्रुप जुटे होते हैं। तो इसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं सी ओ से, या सी ओ यानी कार्बन इसमें एक होता है जो ऑक्सीजन से डबल बॉन्ड से अटैच होता है और दो ये फ्री होता है, एल्काइल ग्रुप दोनों से अटैच होता है, या फिर इसे सी ओ से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जिस ऑर्गेनिक कंपाउंड में कीटोन होगा, कीटोनिक ग्रुप होगा, वह कीटोन कहा जाता है। अक्सर कीटोन दो एल्काइल ग्रुप के बीच में होता है, या दो कार्बन के बीच में हो, या दो एल्काइल ग्रुप के बीच में हो, यानी C H three C O C H three, यानी इसमें जो कीटोन ग्रुप होता है दो मेथाइल ग्रुप के बीच में होता है। अगला functional group है carboxylic acid group, C O O H बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप को, या कार्बोक्सिल ग्रुप भी कहा जाता है। इसमें एक कार्बन, एक कार्बन, दो ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन होता है। इसमें एक कार्बन ऑक्सीजन से डबल बॉन्ड से अटैच होता है और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन कार्बन से सिंगल बॉन्ड से अटैच होता है। और इस जिस ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है उस कार्बन कंपाउंड को हम कार्बोक्सिलिक एसिड बोलते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये थोड़ा सा functional group के बारे में इंट्रोडक्शन हो गया, इसके बारे में बाद में और हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे पहला आ गया यहाँ पर देखिए haloalkanes, haloalkanes पढ़ते हैं।